मकर संक्रांति के पर्व पर महाकाल मंदिर में अद्भुत नजारा देखने को मिला। पतंगों और फूलों से मंदिर में आकर्षक सजावट की गई। जिसने भी इस नज़ारे को देखा वह देखता ही रह गया। देखिए ये खास रिपोर्ट। जी हां, बाबा महाकाल के मंदिर में मकर संक्रांति पर्व पर की गई सजावट एक अलग ही छटा बिखेर रही थी। बाबा महाकाल का विशेष श्रृंगार किया गया, उन्हें पगड़ी पहनाई गई। वहीं नंदी गृह में रंग बिरंगी पतंगों से तो गर्भगृह में विभिन्न प्रकार के फूलों से आकर्षक सजावट की गई। महेश पुजारी ने बताया कि मंदिर की परंपरा है कि यहाँ हर त्योहार उत्साह से मनाया जाता है। मंदिर में फूलों और पतंगों से आकर्षक सजावट की गई है।
मकर संक्रांति जो पर्व होता है वो पर्व में सूर्य का दिशा चेंज होती है और सूर्य की दिशा चेंज होने से सारे ब्रह्मांड के ऊपर इसका एक असर होता है। इसलिए मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। इस पर्व पर जो भी व्यक्ति भक्त स्नान करते हैं, दान करते हैं, उसका अक्षुण्ण फल की प्राप्ति होती है। महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन एक तीर्थ स्थान है, ज्योतिर्लिंग है, क्षिप्रा नदी है, इसलिए यहाँ का महत्व अधिक है। और महाकालेश्वर मंदिर में भी एक परंपरा रही है, हर त्यौहार को बड़ा उत्साह से भगवान महाकाल के साथ मनाते हैं। आज भगवान महाकाल का मंदिर जो है पतंगों से सजाया गया है, भगवान का श्रृंगार हुआ है, भगवान का जो गर्भगृह होता है उसको फूलों से पूरा सजाया गया है। और सुबह प्रातःकाल जो भस्म आरती होती है और उसमें भगवान महाकाल को तिल की जो बनाई जाती है उपटन, जो उसको भगवान को स्नान कराए जाएंगे और तिल का नैवेद्य ही महाकाल को लगाया जाएगा, जिसमें गुड़ गुड़ और इसके जो लड्डू होते हैं, चक्की होती है और तिल स्वयं तिल को भी चढ़ाने से लक्ष्मी की प्राप्ति मानी जाती है। इसलिए तिल का सब महत्व कल के दिन रहेगा। और पतंग से जो आज भगवान का श्रृंगार हुआ है ये बड़ा दिव्य है। भक्त लोग इस मंदिर की श्रृंगार व्यवस्था को देख के अभिभूत है और महाकाल का आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं।
मकर संक्रांति पर्व पर बाबा महाकाल के मंदिर में हुई सजावट देख भक्त भी आश्चर्यचकित रह गए। Bureau report, MP news, Ujjain.